असलामलेकम आपर विवन दिस इस अस्वान फ्रोम टैक बीरू और एपल ने अपने Mac OS और Google ने अपने Chrome OS में पहले ही built-in screen recorder की functionality को introduce करवा दिया है बट अगर बात करें Windows OS की तो Windows OS laptop और PC में सबसे ज्यादा use किया जाने वाला operating system है बट Microsoft ने अभी तक इसमें कोई भी built-in screen recorder को introduce नहीं करवाया बट आज किस वीडियो में आपको 5 ऐसे तरीके बताऊंगा कि जिनको use करते हुए आप अपने PC या laptop की screen को free में record कर सकते हैं यह totally free है और यहाँ पर आपको वीडियो में किसी भी किसम का कोई भी watermark भी देखने को नहीं मिलेगा विंडोस प्लस जी को और उसके बाद आपके पास Xbox Game Bar open हो जागी और वहाँ से आपने capture के बटन पर क्लिक करना है अगर आपको capture की option नहीं मिल रही तो आपने widget की option पर क्लिक करेंगे यह है कि आपकी voice और आपके PC का sound दोनों एक साथ ही इस recording में record होंगे बट यहाँ पर कुछ limitations है limitations कहें तो मिरी नजर में वो problems है और वो यह है कि अगर आप अपने PC की desktop screen पर मजूद है यह अगर आपने file explorer को open किया है तब आप इस feature को use करते हुए अपने PC की screen को record नहीं कर सकते बट उसके लावा अगर आपने किसी और application को open किया है यह अगर आप gaming कर रहे हैं तब आप इस feature को use करते हुए अपने PC की screen को record कर सकते हैं और अगर आप Xbox Gaming Bar की Limitation से खुश नहीं है तो don't worry, अब मैं आपको जिस software के बारे में बताने वाला हूँ, एक तो ये open source है और दूसरा ये totally free है, और इसका नाम है OBS Studio, ये software आपको Google से भी download करने के लिए मिल जाएगा और उसके लावा आप Windows के Play Store से भी इसे download कर सकते हैं, और मैं और इससे हो गई ये कि इस software की setting को आपके PC की screen recording के लिए optimize कर दिये जाएगा और इसके बाद आपने इस software को open कर लेना है, और जैसी आप इस software को open करेंगे तो bottom पर आपको एक plus का icon मिलेगा, उस पर click करेंगे तो बहुत सारी options आएंगी, वहाँ से आपने capture display की option पर click करते हुए okay कर देना है, तो आपके PC की screen record होना start हो जाएगी, और इस software को use करते हुए आप अपने PC की full screen को भी record कर सकते हैं, आप चाहें तो किसी specific area को भी select करके record कर सकते हैं, या अगर आप चाहें तो किसी specific application को भी record कर सकते हैं, means कि आपने VLC player को open किया है, और आप चाहते हैं कि सिरफ उ PC software को use करें, और इस software के थुरू आप ना सिरफ recording कर सकते हैं, बलकि आप YouTube और Facebook पर live streaming भी कर सकते हैं, और अगर आपको वीडियो संद आ रही है, तो प्लीज इस वीडियो को like कर दिजिए, और अगर आप बहुत ही advanced और complex software था, बट अगर आप बहुत ही simple interface वाला software चाहते हैं, तो उसका नाम है freecam, अब ये software आपको Google से download करने के लिए मिल जाएगा, और जैसे आप इसे install करेंगे, तो आपके पस सामने ही new recording की option आजएगी, और जैसे आप उस option पर click करेंगे, तो आपके PC की screen record होना start हो जाएगी, और इस software के थुरू भी आप अपने PC की full screen को भी record कर सकते हैं, और अगर आप वीडियो में यहां तक आगे हैं, तो इसका मतलब यह है कि आप इस वीडियो में interested हैं, तो प्लीज यार अगर आपने अभी तक मेरा चैनल subscribe नहीं किया, तो प्लीज उसे subscribe कर लिजिए, और इस method में हम Microsoft PowerPoint को use करते हुए अपने PC की screen को record करेंगे, और ये method उन लोगों के लिए बहुत ज्यादा helpful आने वाला है, जो के students हैं, यहां जो लोग office work करते हैं, क्यूंकि ये ऐसे categories के लोग हैं, जो के अपने PC में last month Microsoft Office को install करके रखते हैं, तो अगर आपने MS Office को install कर रखा है, तो PowerPoint को open कर लिजिए, तो आपको top पर कुछ tabs show होंगी, वहां से आपने insert kit app को click कर लेना है, तो आपको last पर screen recording की option देखने को मिल जाएगी, उस पर जैसे आप click करेंगे, तो आपके PC की full screen record होना start हो जाएगी, और जब आपने इस recording को store करना होगा, तो आप keyboard से press करेंगे, Windows shift और Q की keys को एक साथ, तो आपकी recording store हो जाएगी, और store होने के बाद है, जो के clip champ के नाम से आती है, बट आज की date में, जब मैं ये video record कर रहा हूँ, तो Microsoft ने अपना एक insider preview release किया है, और वहाँ पर जैसे मैं Microsoft की website पर जा के उसे read कर रहा था, तो वहाँ पर Microsoft ने ये चीज़ लिखी हुई थी, के हम clip champ का desktop version, आप Windows 11 में built-in introduce करवा रहे हैं, तो में जब आप ये video देख रहे हैं, तो उस टाइम पे आपको clip champ का desktop version Windows 11 में पहले से ही देखने को में रहा हो, तो उसके थुरू आप ना सरो videos को record कर सकेंगे, बलके आप अपने PC की screen को record भी कर सकते हैं, अभी भी जो उसका website version है, उसके थुरू भी आप अपने PC की screen को record कर सकते हैं बट उसके लिए आपको पहले clip champ की website पर जाके register करना पड़ेगा, आप चाहे तो Google के account से भी register कर सकते हैं, या अगर आप चाहे तो Microsoft के account से भी register कर सकते हैं, तो ये थे वो 5 तरीके के जिनकी मदद से आप Windows के अंदर अपने PC की screen को record कर सकते हैं, बगैर watermark के और बिलकुल free, त तो वीडियो को लाइक केजिए, चैनल को सब्सक्राब केजिए, थैंकियो फूर वाचिंग, अल्हाफीज